नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel success Mantra by DEEPAK RAI। मैं ऋतिक केसवानी आज एक बार फिर से उपस्थित हूँ आप सभी के बीच तालिका की व्याख्या लेकर। जैसा कि इससे पहले मैं आपको UPSSSC PET की pie chart की वीडियो डाल रखी थी जिससे आपने देखी है, और अगर अभी तक आपने नहीं देखी है तो एक बार जाके उसे जरूर देख लें, जिससे कि आपको pie chart से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन हमारे पेट एग्जाम में आने वाले हैं वो पहले हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाए। क्योंकि पेट में अगर आपको अच्छे मार्क्स गेन करने हैं तो 20 नंबर आपको यही सब क्वेश्चन दिला पाएंगे। और ये सब क्वेश्चन इतने हल्के होते हैं, इतने हल्के होते हैं कि आपको इन्हें पढ़ने की जरूरत ही नहीं। डेली मेरी वीडियो आपके लिए आती है तो बस आप एक बार उस वीडियो को देख लें, और अगर आप उस वीडियो को मन लगा के एक बार देख लेते हैं तो समझ लीजिए पेट एग्जाम में 20 नंबर तो यहाँ से पक्के ही हैं। और जो 5 नंबर की प्रारंभिक अंकगणित आती है उसमें भी एकदम हल्के हल्के क्वेश्चन आते हैं। बस विश्वास करिए आपका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा। अगर आप 9-10 में अच्छी पढ़ाई किए रहे होंगे तो आपको 25 नंबर के लिए तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। इस 25 नंबर को भूल के आप बाकी 75 नंबर की तैयारी करिए। इस 25 में से 23-24 नंबर मेरी ये वीडियो आपको दिला देगी। बस आपको इस वीडियो को देखते रहना है, तो समय को नहीं खराब करना है आपको। बस रोज आप पढ़ते रहिए, थोड़ा थोड़ा पढ़िए। इस 25 नंबर के लिए बिल्कुल परेशान ना होइए। गणित का जो भी 25 नंबर वो यहाँ से एकदम 200% पक्का है। उसके अलावा जो 75 नंबर है उसमें आप कोशिश करिए कि कम से कम 65 नंबर गेन करिए, ताकि आपका 85 प्लस नंबर हो जाए। काटते पीटते इधर उधर से 85 प्लस नंबर रहे, तभी आपको आने वाली भर्तियों में कट ऑफ के अकॉर्डिंग एलिजिबल हो पाएंगे। क्योंकि जिस हिसाब से 38 लाख के लगभग फॉर्म भरा गए हैं तो कंपटीशन तो आप समझ ही रहे हैं कि कितना ऊपर तक का हो गया। तो समय को ना खराब करते हुए आज की हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे जो भी क्वेश्चन आज हैं उन्हें मैं आपको पढ़ाता हूँ। तो देखिए आज हम तालिका की व्याख्या को लेकर आए हुए हैं, तो आइए तालिका की व्याख्या को आपको सॉल्व कराते हैं। और आज आपको इस तालिका की व्याख्या वीडियो देखने के बाद एकदम आपके लिए तालिका के रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन रहेंगे हमेशा के लिए आसान हो जाएंगे। तो आइए देखते हैं आज किस टाइप का क्वेश्चन है। देखिए स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, बोल क्या रहा है, नीचे दी गई तालिका में एक गांव में वर्ष 2011 से लेकर वर्ष 2016 तक शिक्षित लोगों तथा कुल जनसंख्या को दर्शाया गया है। मेन बोला क्या गया है कि वर्ष 2011 से लेकर वर्ष 2016 में कितने लोग शिक्षित थे और कुल जनसंख्या कितनी थी उसको दर्शाया गया है। वर्ष 2011 में अगर 712 लोग शिक्षित थे उस समय जनसंख्या कितनी थी, 3042 थी। दो, वर्ष 2012 में 814 हुए तो संख्या क्या हो गई, 3072 हो गई। अब इसी तालिका के, इसी जो तालिका में डाटा दिया हुआ है उसी डाटा के अकॉर्डिंग नीचे क्वेश्चन दिया हुआ है जिसको कि सॉल्व कराते हैं। आइए देखिए बोल क्या रहा है, वर्ष 2012 में कितने प्रतिशत लोग शिक्षित थे, वर्ष 2012 में कितने प्रतिशत लोग शिक्षित थे। तो आप जान रहे वर्ष 2012 में 814 शिक्षित लोग थे। कितने शिक्षित लोग थे, 814 शिक्षित लोग थे कुल जनसंख्या की तुलना में। किसकी तुलना में, कुल जनसंख्या की तुलना में। तो कुल जनसंख्या हमारी कितनी है, तीन हजार, तीन हजार बहत्तर है। कुल जनसंख्या हमारी कितनी है, एक मिनट, कुल जनसंख्या हमारी कितनी है? तीन हज़ार बहत्तर है। अब यही क्वेश्चन हमसे पूछा, वर्ष 2012 में कितने प्रतिशत लोग शिक्षित हैं? तो वर्ष 2012 में 814 शिक्षित लोग थे। किसकी तुलना में? तीन हज़ार बहत्तर की तुलना में। इसी को प्रतिशत के रूप में पूछा है, बस और कुछ नहीं करना है। तो अगर प्रतिशत में पूछता है तो सौ से क्या कर देते? गुणा कर देते। कि यही सौ इधर लिखते, लेकिन इधर तालिका था इसलिए इधर लिख दिए। बिल्कुल परेशान नहीं होना। आइए इसे थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। दो से काटते दो चौका आठ, दो सत्ते चौदह, इसे दो से काटते पंद्रह छत्तीस, ठीक है। अब आगे इससे काट देते हैं दो से कितना हो जाएगा? दो सत्ते चौदह बचा एक, दो छंग बारह एक, दो अट्ठे सोलह, इसे दो से काटेंगे क्या हो जाएगा? पचास हो जाएगा, ठीक है। और काट लेते हैं दो तिया छः एक, दो अट्ठे सोलह, दो चौका आठ, ये क्या हो जाएगा? पच्चीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? पच्चीस हो जाएगा। अब आइए आगे, ग्यारह तिहाई तैंतीस बचेगा कितना? पाँच। आइए चलिए आगे इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, देखते हैं कितना आंसर आता है। पच्चीस गुणे चार सौ सात बटे तीन सौ चौरासी। चलिए यही छोटा सा मल्टीप्लाई है, इस मल्टीप्लाई को कर लेते हैं, हमारा आंसर आ जाएगा। यहाँ पे करा देता हूं मैं। देखिए पच्चीस सतह कितना होता है, पच्चीस सतह कितना होता है, पच्चीस सतह एक सौ पचहत्तर का पाँच, कैरी लगा कितना सत्रह, पच्चीस जीरो सत्रह के साथ हासिल लगा एक, पच्चीस चौका सौ और एक, एक सौ एक बटे तीन सौ चौरासी, कितना हो जाएगा बटे तीन सौ चौरासी। अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको देखना है यहाँ से कितनी बार जाएगा, ये कितनी बार गया, तीन बार के समथिंग जाएगा, तीन बार के नहीं दो बार के समथिंग जाएगा। और उसके बाद ये लगभग उनतीस, उनतीस के आसपास हमारा आंसर क्या है, उनतीस दशमलव एक चार है, तो यही सही आंसर होगा। देखिए कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन आपको स्वयं से करनी पड़ेगी, इसलिए ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करे रहिएगा जिससे कि कैलकुलेशन आपकी क्लियर रहे। आप बस उसके आसपास पकड़ लीजिए कि कितना तक आएगा, वहां से आप आंसर को ला सकते हैं। आइए बढ़ते अपने अगले प्रश्न पे। देखिए प्रश्नोत्तर संख्या कौन सी है, दूसरी हमारी बोल क्या रहा है, वर्ष 2011 की तुलना में, वर्ष 2011 की तुलना में वर्ष 2012 में कुल जनसंख्या में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई। वर्ष 2011 की तुलना बात कर रहा है वर्ष 2012 में क्या बात कर रहा है कि कुल जनसंख्या के कितने प्रतिशत वृद्धि हुई। तो आप जान रहे हैं कि वर्ष जो हमारा 11 था उसमें 3042 था, कितना था 3042 था, और वर्ष 2012 में कितना था 3072 था। तो 11 की तुलना में 12 में कितनी वृद्धि हुई, 30 की वृद्धि हुई। कितने की वृद्धि हुई, 30 की वृद्धि हुई। और जिसकी तुलना में बात करता है वो हमेशा हर में लिखाता है, प्रतिशत का यही वो है, जिसकी तुलना में बात करता है वो हमेशा हर में लिखाता है। तो किसकी तुलना में बात कर रहा है, तो वर्ष 2011 की तुलना में बात कर रहा है तो यहाँ लिखाएगा मल्टीप्लाइड बाई 100।
ये काटेंगे कितना हो जाएगा? पंद्रह इक्कीस, ये कितना हो जाएगा? पचास हो जाएगा, ठीक है। इसे काट दीजिए तीन दहाम मत तीस, इसे काटेंगे तीन बजे पंद्रह, तीन सते इक्कीस हो गया, ठीक है। अब आगे आप इनका इनका मल्टीप्लाई कर लीजिए तो कितना हो जाएगा? पचास इंटू दस कितना हो जाएगा? पाँच सौ। पाँच सौ बटे पाँच सौ सात कितना आया? पाँच सौ बटे पाँच सौ साठ। और जब आप इसे काटेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट नाइन एट प्रतिशत। कितना आएगा? जीरो पॉइंट नाइन एट प्रतिशत। और ये जीरो पॉइंट नाइन एट किसके अप्रॉक्स है? वन के अप्रॉक्स है। यहाँ से ये आप देख के समझ जाते हैं ये किसके अप्रॉक्स था? वन के अप्रॉक्स में था। तो इसका सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा। हमारे तालिका, pie chart, रेखा ग्राफ, बार ग्राफ में केवल और केवल केवल और केवल आपको अगर कुछ समझना है तो प्रतिशत, ठीक, अनुपात, इन्हीं बातों को आपको समझना है। इन्हीं सबसे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं। प्रतिशत, अनुपात, जोड़ घटाना, यही चार चीज अगर आप इसमें समझ लेंगे तो कोई प्रकार की समस्या नहीं होगी, बीस नंबर पक्का हो जाएगा। अगर आपको प्रतिशत आता है, आपको अनुपात अनुपात आता है, आपको जोड़ घटाना आता है, तो आपके बीस नंबर पेट में क्या है, एकदम पक्के हैं, केवल ये ग्राफ के पोर्शन से। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पे। देखिए प्रश्नोत्तर संख्या तीन है, बोल क्या रहा है, वर्ष 2014 की तुलना में, वर्ष 2014 की तुलना में वर्ष 2015 में शिक्षित लोगों की संख्या में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई? वर्ष 2014 की तुलना में वर्ष 2015 में पूछा, वर्ष 2014 में किसमें, 14 में कितना था? 1250, और वर्ष 2015 में कितना था? 1380। कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है आप लोग देख सकते हैं, 130 की। कितने की हुई है? 130 शिक्षित लोगों की वृद्धि हुई है। किसकी तुलना में? वर्ष 2014 की बात किया है, 14 में कुल कितने थे? 1250। गुणे क्या कर देंगे? 100 कर देंगे। एक जीरो से एक जीरो क्या हो गया? कैंसिल आउट हो गया। पांच दूनी दस, इसे काटेंगे पांच दूनी दस, पचम पच्चीस, समझे? अब आप इसे काट दीजिए, पचम पच्चीस, ये कितनी बार जाएगा? छब्बीस बार। कितनी बार जाएगा? छब्बीस बार जाएगा। अब आप देखिए छब्बीस दूनी बावन, बावन बटे पांच, और इसे अगर आप काटेंगे कितना आएगा? दस दशमलव चार। कितना आंसर आया? दस दशमलव चार परसेंट, जो कि हमारे ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है। तो जो ये हमारी कैलकुलेशन है, इस कैलकुलेशन को आपको कोई नहीं सिखा सकता, इसको आपको स्वयं से करना होगा। और वो स्वयं आप कैसे करेंगे? खुद से प्रैक्टिस करके। रेगुलर वीडियो देखिए, रेगुलर उसको प्रैक्टिस करिए, ताकि आपको ये कैलकुलेशन छोटी-छोटी जो हमारी छोटी-छोटी कैलकुलेशन इसमें आने वाली है उसमें आपको ज़्यादा समय ना लगे। इसलिए आपको इसमें क्या करना है, बिल्कुल मेहनत नहीं करनी। ये बात आप जान लीजिए कि आपको इसमें कोई हर नहीं चढ़ाना है कि हमें मैथ नहीं आती, हमें मैथ नहीं आती, हमें मैथ नहीं आती। आपको मैथ आती है इस टाइप की, जो हमारे पेट एग्जाम मैथ आने वाली वो तो जरूर आती है। तो बस कुछ नहीं करना है, थोड़ी सी आपको बस हमारी वीडियो को देखते रहना है, आपका सब कुछ क्लियर रहेगा।
देखिए अगला क्वेश्चन बोल के आ रहा है, वर्ष 2011 से वर्ष 2016 तक, वर्ष 2011 से वर्ष 2016 तक शिक्षित लोगों की औसत संख्या क्या है? शिक्षित लोग ये हैं, इनकी औसत संख्या हमसे पूछा है। अब ऐसे क्वेश्चन में तो आपको केवल और केवल जोड़ना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं। आइए यहीं से जोड़ लेते हैं, छोड़ते हैं, उधर क्या लिखेंगे। चार दो छह सात छह तेरह, तेरह का तीन, कैरी आया एक, एक एक दो एक तीन एक चार, चार पाँच नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह छह तेईस का तीन, कैरी लगा दो, सात दो नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह और नौ छब्बीस, छब्बीस दो अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन इकतीस, इकतीस और पाँच छत्तीस का छह, कैरी लगा तीन, एक दो तीन तीन छह, कुल कितना आया छाछठ सौ तैंतीस। और कितने वर्ष की बात किया है, छह वर्ष की बात किया है, तो छह से क्या दोगे, भाग दोगे, छह एक कम छह, छह एक कम छह, ठीक है, फिर वहां तीन उतरेगा, जीरो लगाओगे, छह पंचे तीस, बचेगा तीन, ये हो जाएगा पांच, ग्यारह सौ पांच। देखिए यहाँ ऑप्शन नंबर डी में आपको 1105 दिख रहा होगा, जो कि एकदम क्या है, सही जवाब है। ध्यान से नीचे देखिए, डी नंबर में 1105 दिया हुआ, जो कि हमारा एकदम सही जवाब है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पे। देखिए पांचवा प्रश्न इसी तालिका से, ये पांचवा प्रश्न है। एक तालिका अगर आ जाती है और वो तालिका आपने पढ़ रखी है तो पांच नंबर तो वहां ऐसे ही पक्के हो जाएंगे, क्योंकि ये पांच प्रश्न एक तालिका से बनते हैं, एक pie chart से बनते हैं। बोल क्या रहा है, वर्ष 2015 की तुलना में, वर्ष 2015 की तुलना में वर्ष 2014 में, किसमें, वर्ष 2014 में शिक्षित लोगों की संख्या में कितने प्रतिशत की कमी हुई। वर्ष 2015 में कितना था, 1380 था, 14 में क्या हुआ, 1250 हुआ। कमी कितने की हुई, 130 की कमी हुई। कितने शिक्षित लोगों की कमी हुई, 130 शिक्षित लोगों की कमी हुई। किसकी तुलना में, बात को समझिएगा, वर्ष 2015 की तुलना में, किसकी तुलना में, वर्ष 2015 की तुलना में। तो यहाँ नीचे वर्ष 2015 के शिक्षित लोगों की संख्या लिखाएगी। इसी बात को आपको ध्यान रखना है। 90% मिस्टेक यहीं पे होती है कि जिसकी तुलना में बात किया रहता है उसे हर में लिखना रहता है कि उसे अंश में लिखना रहता है। ये समस्या सभी के साथ ज्यादा होती है। तो आपको याद रखना, जिसकी तुलना में बात करें वो हमेशा कहाँ लिखाएगा, हर में लिखाएगा। एक जीरो से एक जीरो क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। इसे काटेंगे दो छंग बारह, एक दो नवा अट्ठारह, इसे आप काट दीजिए, कितनी बार जाएगा, पचास बार जाएगा। कितनी बार जाएगा, पचास बार जाएगा। अब क्या ये आगे कटेगा, अभी कट तो नहीं रहा, मल्टीप्लाई कर देते हैं, कितना हो जाएगा, साढ़े छह सौ, साढ़े छह सौ बटे सिक्सटी नाइन, साढ़े छह सौ बटे सिक्सटी नाइन। अब आप देख सकते हैं, ध्यान से आप समझिए, इसको आइए काट देते हैं। सिक्सटी नाइन नाइन जा, सिक्सटी नाइन नाइन जा कितना होता है, थोड़ा सा मल्टीप्लाई कर लीजिए, छह सौ नब्बे माइनस सिक्सटी नाइन कर दीजिए, निकल जाएगा। दस में नौ गया एक, आठ में से छह गया दो, छः, छः सौ इक्कीस होता है। यहाँ छः सौ इक्कीस आएगा, अगर नाइन टाइम्स ले जाएंगे बचेगा कितना, उनतीस। उनतीस हो गए, बनेगा क्या, दो सौ नब्बे बनेगा, और दो सौ नब्बे बनेगा तो कितनी बार जाएगा, चार बार जाएगा। तो यहाँ से आपका क्या आंसर होगा, नौ दशमलव चार जीरो। ठीक है, आशा करूंगा आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते अपने अगले प्रश्न में, जो कि दूसरी तालिका से संबंधित है। इसमें केवल और केवल आप ये बात जाने रखिए कि आपको जोड़ घटाना गुणा भाग मन लगा के करना है। देखिए बोला क्या है, यह तालिका तीन वर्षों के दौरान पांच अलग अलग कॉलेज के उत्तीर्ण विद्यार्थियों के प्रतिशत को दर्शाता है। पांच अलग अलग कॉलेज के जो विद्यार्थी हैं उनके प्रतिशत को दर्शाता है कि कितने प्रतिशत पास हुए। यह दिया हुआ है कि प्रत्येक कॉलेज में हर वर्ष दो सौ विद्यार्थी परीक्षा में बैठे थे। कितने बैठे थे, दो सौ विद्यार्थी बैठे थे। पहला ही क्वेश्चन आपके सामने आया क्या, निम्न में से किस कॉलेज के उत्तीर्ण छात्रों का औसत पिछले तीन वर्षों में सबसे कम रहा। किसका सबसे कम रहा है ये जानने के लिए हमें सबका औसत निकालना पड़ेगा। इस बात को आप समझिए। क्वेश्चन ये आपको इतना आसान देगा तो आपका कुछ ना कुछ तो लेगा ना। पेट में अगर आपको बैठा रहा है तो ऐसे तो आपको नंबर दे नहीं देगा, उस नंबर को देगा वो क्वेश्चन अगर आसान दे रहा है तो लंबा क्वेश्चन देगा जिसमें आपका समय खींचे, तो उसमें उस समय को बचाने के लिए आप कैलकुलेशन तेज करिए। अब यहाँ पे पूछा है किस कॉलेज का, तो आपको A B C D E सभी कॉलेज का क्या निकालना है, औसत निकालना है। तो आइए सभी कॉलेज के ऊपर पहले ऐड कर लेते कितना होगा। आठ दो दस चार चौदह, चौदह का चार कैरी लगा एक, छः एक सात, सात चौदह सात इक्कीस, इनका टोटल कितना आया दो सौ चौदह। अभी देखिए दो सौ चौदह बटे तीन, तीन सते इक्कीस कट गया, तीन एक कम तीन, यहाँ बचेगा एक, कितना बचेगा एक, जो कि यहाँ तीन बार चला जाएगा। ठीक है, ये किसका निकला है, ए का निकला है। बी का देख लेते हैं, आठ पांच तेरह, तेरह सात बीस का जीरो, कैरी लगा दो, छः छः बारह, दो चौदह सात इक्कीस, इनका दो सौ दस ही आया। ठीक है, आगे देखिए आठ दो दस का जीरो हासिल लगा एक, आठ आठ सोलह, सोलह और नौ, सोलह नौ चौबीस, सोलह नौ पच्चीस होता है, यहाँ ढाई सौ हो गया। ठीक, पाँच दो सात, आठ सात पंद्रह पाँच हासिल लगा एक, नौ तीन सत्ताईस, एक अट्ठाईस, इनका दो सौ पचासी हो गया। पाँच दो दस, दस तीन तेरह तीन हासिल लगा एक, सात तीन इक्कीस, एक बाईस, इनका दो सौ तेईस हो गया। ठीक, तो आप एक चीज यहाँ पे बखूबी देख सकते हैं, अगर मैं यहीं से देखूं आठ दस चार चौदह हासिल लगा एक, सात सात चौदह, हाँ ठीक है। अब आप यहाँ पे एक चीज ये नोटिस करिए कि देखिए जिनका योग सबसे कम होगा उनका औसत भी सबसे कम होगा। इस बात को आप समझ रहे हैं कि नहीं? तो यहां से आप देख रहे हैं तो सबसे कम योग किसका है, बी कॉलेज का। किस कॉलेज का है, बी कॉलेज का। तो यहाँ सही उत्तर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ज्यादा आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है, थोड़ी सी स्मार्ट तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो थोड़ा सा स्मार्ट तरीका हमारा क्या है, कि हम इनको ऐड कर लेते हैं। अगर इनका योग ही ज्यादा होगा तो इनका औसत ज्यादा होगा, इनका योग कम होगा तो इनका औसत कम होगा। तो बी कॉलेज का योग कम है इसलिए बी वाले का औसत भी क्या होगा, कम होगा। ऑप्शन नंबर बी का बी हमारा सही होगा। बी कॉलेज की औसत संख्या क्या थी पिछले तीन वर्षों में सबसे कम थी। चलिए बढ़ते अपने अगले प्रश्न पे। प्रश्नोत्तर नंबर सात है, इस प-, इस तालिका का दूसरा है। बोल क्या रहा है, पिछले वर्ष की तुलना में वर्ष 2017 में, वर्ष 2017 में पिछले वर्ष की तुलना में किस कॉलेज का, कॉलेज बी की बात कर रहा है। तो आपको अब जो भी सॉल्व करना होगा कॉलेज बी से ही सॉल्व करना होगा। में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या का वृद्धि प्रतिशत बताइए। बोल क्या रहा है, पिछले वर्ष की तुलना में, ठीक है, 2017 की बात कर रहा है, पिछले वर्ष की तुलना में कितना विद्यार्थी अधिक क्या हुए हैं, प्रतिशत में उत्तीर्ण हुए। तो आप देखिए 2017 में पहले 77 थे, पिछले वर्ष में कितने थे, 68 थे। कितना ज्यादा हुए हैं, कितने प्रतिशत ज्यादा हुए हैं, आप यहाँ देख सकते हैं 9%। कितने प्रतिशत ज्यादा हुए, 9%। अब इसी को यहाँ एक ऑप्शन आपका क्या हो गया, कट गया। इसी को हमको इसकी तुलना में बताना है, तो नौ बटे अड़सठ गुणे सौ रखना पड़ेगा। देखिए पिछले वर्ष की तुलना में बोला तो पिछला वर्ष यही रहेगा। यहाँ एक ऑप्शन नंबर डी कट गया है, चलिए उसको भी दिखाते हैं क्या है। दो तिया छह, दो चौक आठ, ये कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा, ये सत्रह हो जाएगा, तो ये भैया पच्चीस हो जाएंगे। इस बात को याद रखिएगा। पच्चीस नवैया दो सौ पच्चीस होता है, दो सौ पच्चीस बटे सत्रह कर दिए ये। सत्रह एक कम सत्रह, पांच बचा पचपन हुआ, सत्रह तिया इक्यावन हुआ, चार बटे का चालीस होगा, सत्रह दूनी चौंतीस होगा। इतने ज्यादा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तेरह दशमलव दो हमारा आंसर क्या होगा, सही होगा। आपको मैं सौ बार बताऊंगा, एक सौ एक बार बताऊंगा कि आपको कुछ नहीं करना है, कैलकुलेशन तेज करनी है, परसेंटेज थोड़ा सा सीख लेना है, थोड़ा सा रेशियो सीख लेना है, अभी इस नंबर पक्के कर लेना है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन अलग तालिका से बोला क्या है, नीचे दी गई तालिका चार भारतीय बल्लेबाजों द्वारा किसी खास वर्ष में खेले गए टी ट्वेंटी मैचों में बनाए गए रन, अर्धशतक, शतक की क्या है संख्या को दर्शाता है कि को जो चार भारतीय प्लेयर है हमारे नंबर एक के चारों प्लेयर हैं, जिसमें जैसे विराट कोहली ने 16 मैच खेल के 900 रन बनाए, जिसमें चार अर्धशतक तीन शतक। भाई इस समय फॉर्म में नहीं है। रोहित शर्मा 20 मैच खेले हैं, 840 रन बनाए, इतने अर्धशतक इतने शतक। शिखर धवन, ऐसे ही सुरेश रैना, चारों की बात किया गया है। अब इन्हीं से रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछेगा। तो पहला क्वेश्चन क्या बोला है, शिखर द्वारा, किसके द्वारा, शिखर द्वारा बनाए गए प्रति मैच औसत रन तथा रोहित द्वारा बनाए गए प्रति मैच औसत रन का अंतर क्या है। इनका औसत और इनका औसत निकाल के हमें बताना है कि अंतर कितना है।
रोहित कितना बनाए हैं? 840 रन बनाए कितने मैचों में? 20 मैचों में। शिखर कितना बनाए हैं? 1050 रन बनाए हैं कितने मैचों में? 25 मैचों में। दोनों का पहले आप औसत निकालिए, जीरो जीरो कट गया, दो एक कम दो, ये कितना बार जाएगा? बयालीस। इसको काटिए पच्चीस एक कम पच्चीस, ये भी कितनी बार जाएगा? बयालीस बार। आप ये बखूबी देख रहे हैं कि दोनों का औसत कितना आया? बयालीस, और उनका अंतर हमसे पूछा था तो बयालीस माइनस बयालीस जीरो, तो दोनों का औसत में अंतर कितना है? जीरो का है। दोनों ने सेम औसत से रन बनाए हैं। कितने औसत से? सेम औसत से रन बनाए हैं। चलिए आपको आशा करूंगा क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। बढ़ता हूं अपने अगले प्रश्न पे। एक मिनट, जस्ट अ मिनट, क्वेश्चन चला गया, आ गया, आ गया क्वेश्चन आ गया, शिखर द्वारा बनाया गया, हो गया था ना। चलिए चलिए अगला प्रश्न है स्क्रीन पे। बोल क्या रहा है? सभी चारों बल्लेबाजों के द्वारा बनाए गए कुल रनों की संख्या क्या है? सभी चार बल्लेबाजों द्वारा बनाए गए कुल रनों की संख्या क्या है? चलिए ऐड करना है। इस, इस सवाल को सॉल्व कराने से पहले आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे एप्लीकेशन जिसका नाम है SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI, उस पर पेट की पेड क्लास चल रही है जिसकी फीस मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये है, जिसमें आपको डेली पाँच घंटे की क्लासेस लाइव तथा रिकॉर्डेड मोड पे, ऊपर से पीडीएफ, ऊपर से नोट्स, मतलब सब कुछ आपको दिया जा रहा है। और फीस एक मात्र ली जा रही है कितना? तीन सौ निन्यानवे रुपए। उस तीन सौ निन्यानवे रुपए में आपको पचासी प्लस नंबर पाने की पूरी और पूरी क्या दी जा रही है, अथॉरिटी दी जा रही है कि आपको नंबर मिलेगा ही मिलेगा। तो अगर आपने अभी तक कहीं से कोर्स नहीं लिया है या आप इच्छुक हैं और पेट में अच्छे नंबर पाना चाहते हैं तो एक बार हमारे एप्लीकेशन पे आइए, हमारे कोर्स को लेके देखिए और उसे पढ़ के देखिए। विश्वास करिए पेट में पचासी नंबर कहीं नहीं गया है। फ्री में तो आपको यहाँ क्लासेस मिल ही रही हैं यूट्यूब पे। साथ ही साथ अगर आप और अच्छे तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करके हमारे कोर्स को ले सकते हैं, जिसकी फीस मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये है। और अगर और कोई खास जानकारी चाहिए तो सत्तानवे दो सौ बारह चौवालीस सात सौ तिरपन पे संपर्क कर लीजिएगा, आपको सारी जानकारी मैं स्वयं दे दूंगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी जानकारी दी रहती है, आपका मन हो तो आप वहां से देख लीजिए। आइए क्वेश्चन को सॉल्व कराएं। बोल क्या रहा है, सभी चारों बल्लेबाजों द्वारा बनाए गए कुल रनों की संख्या क्या है? इन्हीं को हमें ऐड करना है। अब इनको तो आप ऐसे लिख के ऐड मत करिए, ऐसे ही ऐड कर लीजिए। एक हजार उन्नीस सौ उन्नीस आठ कितना होता है? सत्ताईस, सत्ताईस चार इकतीस, एक बत्तीस सौ चालीस रन। कितने रन बनाए हैं भैया ने? बत्तीस सौ चालीस। चारों बल्लेबाजों में मिलकर एक सीरीज में जब खेला था, एक वर्ष में जब खेला था तो बत्तीस सौ चालीस रन बनाए थे। क्वेश्चन बहुत आसान है, बस आपको समझने की देरी है, बस एकदम परेशान मत होइए, मन लगा के पढ़ते रहिए। चलिए अगला प्रश्न स्क्रीन पे है, बोल के आ रहा है विराट द्वारा 16 मैचों में बनाए गए रन शिखर द्वारा 25 मैचों में बनाए गए रन से कितना कम है? भैया विराट ने कितना बनाया है? 900 बनाया, शिखर ने कितना बनाया? 1050 बनाया, कितना कम है? 150 कम है। 150 पे यहाँ पे टिक मार दीजिए, एक नंबर आपका पक्का हो गया। चलिए बढ़ते अपने अगले प्रश्न पे। देखिए अगला प्रश्न क्या है, शिखर द्वारा बनाए गए रन सुरेश रैना द्वारा बनाए गए रनों का अनुपात क्या होगा? शिखर भैया ने कितना बनाया? 1050 बनाया। हमारे लेफ्टी बैट्समैन सुरेश रैना ने कितना बनाया? 450 रन बनाया। यह कभी फॉर्म में रहे ही नहीं है। इनका ही देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, पांच नवा पैंतालीस, ये कितना हो जाएगा? इक्कीस हो जाएगा, तीन तिकाई नौ, तीन सते इक्कीस। कितना अनुपात है? सात रेशियो तीन का। कितने का अनुपात है? सात रेशियो तीन का, जो कि हमारे ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है। आशा करूंगा आज की ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। और इसमें तालिका के मैंने जो तीन क्वेश्चन सॉल्व कराया उससे रिलेटेड पंद्रह क्वेश्चन थे, उनको जब मैंने सॉल्व कराया हूँ, आशा करूंगा सारे क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। अगर वो क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और हो सके तो अपने दोस्त यार के पास भेजिए और उनसे कहिए कि आप देखिए, पढ़िए और थोड़ा सा इसमें लाइक कमेंट बढ़ाते रहिए, थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए ताकि हम लोग भी रेगुलर आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो ले आते रहें। चलिए मिलूंगा कल फिर नई एक वीडियो के साथ। धन्यवाद।